हेलो एवरीवन, मैं हूं adarsh Gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो होने वाला है हमारे जो अभी सीरीज चल रही है top ten most important questions वाली, उसी सीरीज का अगला पार्ट। आज हम बात करने वाले हैं Muslim law के ऊपर। Muslim law के अंदर जो top ten most important questions है वो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। क्वेश्चन के साथ साथ वो क्वेश्चंस किस किस ईयर में किस किस यूनिवर्सिटी में रिपीट हुए वो भी मैं आपको साथ साथ बताता चलूँगा। अब जो इस सीरीज से नए जुड़े हैं उन लोगों के लिए मैं एक बार बता देना चाहता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मैं कहाँ से लेकर के आता हूँ। जो पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें पता है, लेकिन जो नए जुड़े हैं उनके लिए मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ। मेरे पास ये एक फाइल है जो कि मैंने आप लोगों को भी अवेलेबल करा रखी है। इस फाइल में अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के सारे, किसी यूनिवर्सिटी के पाँच साल के, किसी के छः साल के, किसी के आठ साल के ओल्ड पेपर जितने मुझे मिल पाए उतने सारे मैंने इकट्ठे कर रखे। इन सारे यूनिवर्सिटी के सारे ही पेपर को देखने के बाद मैं हर एक सब्जेक्ट के अलग अलग क्वेश्चंस को लिख लिया और उसके बाद जो मुझे most important top ten question लगे उनको मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता हूँ, जो बार बार रिपीट हो रहे हैं या ऐसे हैं जो बार बार आने की चांसेस बने रहते हैं। अगर आपको ये सारे ओल्ड पेपर चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक दे दूंगा, मेरी फाइव ईयर ओल्ड पेपर वाली। उस वीडियो में मैंने इनकी डायरेक्ट गूगल ड्राइव की लिंक भी दे रखी है और कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैंने आपको बता रखा है। तो आप चाहें अपनी प्रैक्टिस के लिए इन पेपर्स को डाउनलोड करना तो वहाँ जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब इन्हीं में से मैंने Muslim law के सारे क्वेश्चंस अलग लिखे, टोटल साढ़े चार सौ के करीब क्वेश्चन हुए थे, उनमें से मैं आप लोगों के लिए ग्यारह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। मैंने हमारी ये दस की सीरीज चल रही है, परंतु इस बार मुझे कुछ क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे तो मैंने उन्हें भी ऐड कर लिया। तो इस बार मैं आपके लिए ग्यारह क्वेश्चन अलग से लिख करके ले आया। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि Muslim law पर होने वाला है तो सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि मुसलमान कौन है या muslim कौन है। इस्लाम के मूल सिद्धांतों का वर्णन करते हुए मुसलमान या muslim कौन है, इनका वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चंस 2012 से लगा करके 2016 तक हमेशा रिपीट हुआ है। उसके बाद 2018 में, 2021 में और 2023 में भी रिपीट हो चुका है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है muslim विधि के विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए। muslim विधि के विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए, सोर्स ऑफ Muslim law, इसका एक्सप्लेनेशन। अब ये कब का आया? ये आया है 2011 में, 2013 में, 2014 में, 15 में, 16 में, 17 में। उसके बाद 2018 में भी आ चुका है, 2021 में भी आ चुका है और 2022 में भी ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। ये क्वेश्चन मुझे अब इस सीरीज के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा था। कौन सा था? muslim विधि के विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए, explain the source of Muslim law.
आ जाते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। इन सारे क्वेश्चन को आप वीडियो के साथ साथ ही अलग पेज पर लिखते जाइए, जिससे आपको बाद में पढ़ने में आसानी होगी। हो सकेगा तो मैं आप लोगों के लिए इन सारे क्वेश्चंस को लिख करके अलग पीडीएफ अवेलेबल कराने की कोशिश करूंगा। अब बात करें इनके आंसर्स की, तो इस वीडियो में हम आंसर्स को डिस्कस नहीं करने वाले। मैं आंसर के ऊपर पूरी एक अलग से सीरीज लेकर के आऊँगा, वीडियो लेकर के आऊँगा। उस वीडियो की लिंक भी, उस सीरीज की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अभी तक मैंने Muslim law पर एक भी वीडियो नहीं बनाया, हमने Muslim law अभी स्टार्ट नहीं की है, केवल हिंदू लॉ और कॉन्ट्रैक्ट और ये दूसरे सब्जेक्ट ही अभी तक हम पढ़ चुके हैं। जैसे ही मैं Muslim law पर वीडियो बना दूंगा, अगर वो आ चुकी होगी सीरीज, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, वहाँ मैंने आंसर्स करके वो उसकी लिंक अपलोड कर दी होगी। अब आ जाते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। फोर्थ क्वेश्चन है muslim विवाह से रिलेटेड। muslim विवाह या निकाह की परिभाषा दीजिए। एक muslim विवाह की क्या-क्या आवश्यक शर्तें हैं एवं उनकी क्या-क्या आवश्यक तत्व हैं, इनको भी बताइए। और विवाह को बातिल या फासिद बना देने वाले कौन-कौन से, कौन-कौन से तत्व हैं जो विवाह को बातिल या फासिद बना देते हैं। क्वेश्चन क्या था फिर से सुन लीजिए। muslim विवाह के बारे में बताइए, विवाह के क्या-क्या आवश्यक तत्व हैं और विवाह को, muslim विवाह को बातिल या फासिद बना देने वाले कौन-कौन से तत्व हैं, इनको भी एक्सप्लेन कीजिए। अब ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ रिपीट हुआ है? ये क्वेश्चन 2010, 2013, 14, 18, 21 और 23 में रिपीट हो चुका है। ये सिर्फ मैं एक ही यूनिवर्सिटी के क्वेश्चंस को लेकर के नहीं आया हूँ, मैं अलग-अलग यूनिवर्सिटी के सारे क्वेश्चन को इकट्ठा करके लेके आया हूँ और वो आपके सामने मैं ला रहा हूँ। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन होने वाला है, मुसलमानों में विवाह एक धार्मिक संस्कार नहीं अपितु एक विशुद्ध संविदा है। ये लाइन है, ये लाइन किसकी थी? ये लाइन थी न्यायमूर्ति महमूद ने कही थी। न्यायमूर्ति महमूद की एक फेमस लाइन है, Muslim law आपने पढ़ी है तो आपने ये लाइन जरूर सुनी होगी कि मुसलमानों में विवाह एक धार्मिक संस्कार नहीं अपितु एक विशुद्ध संविदा है। यानी कि मुसलमानों में जो शादी है उसे एक संस्कार नहीं मान करके एक कॉन्ट्रैक्ट के रूप में माना जाता है या कॉन्ट्रैक्ट के रूप में देखा जाता है। उसकी जो विधि है या जो पूरी प्रोसेस है उसे देख करके ऐसा लगता है कि ये एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो ये बात किसने, न्यायमूर्ति महमूद ने कही थी। तो इस बात को हमें एक्सप्लेन करना है, समझाना है कि किस प्रकार से यह सत्य है या असत्य है, इसे एक्सप्लेन करना है। तो ये था हमारा फोर्थ importent questions. आ जाते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन विवाह में, विवाह से आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है कि महर क्या है, महर कितने प्रकार का होता है, महर की राशि कब दी जाती है और क्या जो पत्नी है वो अपने महर के लिए पति की संपत्ति पर कब्जा कर सकती है या नहीं कर सकती, इसको समझाना है। यानी कि महर वाला पूरा टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ करके जाना है। ये सबसे ज्यादा रिपीट हो चुका प्रश्न है, सबसे ज्यादा रिपीट हो, होने वाला क्वेश्चन मुझे मिला जो कि 2010 से लगा करके 2016 तक लगभग लगभग हर बार रिपीट हुआ है और 2016 के बाद भी 2021 में, 22 में और 23 में भी ये क्वेश्चन आ चुका है।
क्वेश्चन वापस सुन लीजिए, महर क्या है, कितने प्रकार का होता है, इसकी राशि कब दी जा सकती है और क्या अपने महर के लिए पत्नी जो है अपने पति की संपत्ति पर कब्जा कर सकती है या नहीं। इन चारों पॉइंट को महर के अंदर आपको तैयार करना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा मुझे इस सीरीज में सेकंड नंबर पर। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन होने वाला है, वे कौन-कौन से तरीके हैं जिनके द्वारा muslim पति अपनी पत्नी को तलाक दे सकता है? ऐसे कौन-कौन से तरीके हैं जिनके द्वारा muslim पति अपनी पत्नी को तलाक दे सकता है? साथ ही ऐसे कौन-कौन से तरीके हैं जिसमें muslim पत्नी अपने पति को तलाक दे सकती है, और क्या तलाकशुदा पत्नी से पुनः वह पति विवाह कर सकता है या नहीं कर सकता है, और यदि कर सकता है तो उसकी क्या प्रोसेस होगी, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन क्या है एक बार वापस सुन लीजिए। कौन-कौन से तरीके हैं जिससे कोई muslim पति जो है वो अपनी पत्नी से तलाक ले सकता है, साथ ही ऐसे कौन-कौन से, ऐसे कौन-कौन से तरीके हैं जिससे कोई पत्नी, muslim पत्नी अपने पति से तलाक ले सकती है, और क्या किसी पति ने अगर अपनी muslim पत्नी से तलाक ले लिया है तो क्या वो उससे दोबारा शादी कर सकता है, और अगर कर सकता है तो किस तरीके से कर सकता है, ये आपको बताना है। इसके बाद आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन जो था ये 2012 में, 2015 में, 16 में, 18 में, 21 में और 22 में रिपीट हो चुका है। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, muslim विधि के अंतर्गत भरण पोषण पाने के अधिकारी कौन-कौन होते हैं? muslim विधि के अंतर्गत कौन-कौन भरण पोषण पाने के अधिकारी होते हैं और उनके क्या अधिकार और क्या कर्तव्य हैं, इनका विवेचना कीजिए। आपको muslim विधि के अंतर्गत भरण पोषण कौन-कौन प्राप्त कर सकता है और जो भरण पोषण प्राप्त करते हैं उनके क्या अधिकार और क्या कर्तव्य हैं, इसके बारे में आपको बताना है। ये क्वेश्चन 2010, 13, 15, 17, 21 और 23 में रिपीट हो चुका है। अब आ जाते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, muslim विधि के अंतर्गत संरक्षक कितने प्रकार के होते हैं और उनके क्या-क्या अधिकार हैं और क्या-क्या कर्तव्य होते हैं, इन्हें समझाइए। इसके साथ ही एक वर्ड है हिजानत, वो क्या होता है उसे भी समझाना है, जो संरक्षक के अंदर ही आपको ये वर्ड मिल जाएगा, हिजानत ये क्या होता है इसे भी समझाइए। क्वेश्चन वापस सुन लीजिए, muslim विधि के अंतर्गत संरक्षक कितने प्रकार के होते हैं, क्या इनके अधिकार एवं क्या इनके कर्तव्य होते हैं, इनको समझाइए। साथ ही हिजानत किसे कहते हैं, हिजानत क्या होता है, उसे क्या अभिप्राय है, ये भी आपको समझाना है। आ जाते हैं इस क्वेश्चन के बारे में बात करें तो ये क्वेश्चन 2018 से लगा करके 2018 से लगा करके जो है 2021 तक, 2018 से 2021 तक रिपीट हुआ है, उसके बाद 2023 में रिपीट हुआ है।
आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, हिबा क्या है, हिबा किसे कहते हैं, इसकी क्या क्या आवश्यक शर्तें हैं और यह कब अखंडनीय हो जाता है। हिब्बा क्या है, इसकी आवश्यक शर्तें क्या है और ये हिब्बा जो है वो अखंडनीय कब हो जाता है, इसके बारे में आपको बताना है। यानी कि हिब्बा को पूरी तरह से एक्सप्लेन करना है कि हिब्बा क्या होता है Muslim law के अंदर। आपने थोड़ी बहुत भी अगर Muslim law पढ़ी है तो ये जो मैं वर्ड बता रहा हूँ इन वर्ड के बारे में आपने कभी ना कभी तो सुना ही होगा, क्योंकि ये Muslim law के अंतर्गत आपको ऐसे कई सारे वर्ड मिलेंगे जो कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले होंगे, या ऐसे वर्ड होंगे जो आपने पहले इन जनरल कभी नहीं सुने होंगे, लेकिन जब आपने Muslim law पढ़ी तो आपने सुने होंगे। या कुछ वर्ड ऐसे भी होंगे जो आप जनरली सुनते तो हैं परंतु उनका मतलब आपको नहीं पता होगा। तो जब आप Muslim law पढ़ते हैं तो ऐसे वर्ड को अलग से नोट करते जाइए, एक एक वर्ड नोट कीजिए, उसके आगे के डैश करके उसके एक परिभाषा अपने शब्दों में एक लाइन में लिख दीजिए। ऐसा करने से ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक या डेढ़ पेज में सारे ही वर्ड आपके कवर हो जाएंगे। इससे आप जब एग्जाम देने जाएंगे उस टाइम में आपको रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। और दूसरा, जिन वर्डों में आपको कन्फ्यूजन होता है उन वर्डों को साथ साथ लिख दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होगा, आपको एकदम क्लियर रहेगा। और एग्जाम जाने से पहले, एग्जाम से पहले एक बार आप उसकी रीडिंग लगा लेंगे तो आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। मैंने इसी प्रकार से अपने लॉ के अंदर, Muslim law में, Muslim law के पेपर में इसी तरह से पढ़ा था। मैंने कुछ वर्ड अलग से लिखे भी थे, अगर मुझे कहीं मिल जाएंगे वापस तो वो भी मैं आप लोगों को फोटो अवेलेबल कराने की कोशिश करूंगा। अब आ जाते हैं अगले वर्ड के ऊपर, अगला शब्द, अगला क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, मूसा के सिद्धांत किसे कहते हैं? मूसा के सिद्धांत को समझाइए। क्या मूसा का हिब्बा किया जा सकता है? मूसा के सिद्धांत के अपवाद भी बताइए। यानी कि अब मूसा और हिब्बा को जब आप पढ़ेंगे तो कंपेरेटिवली पढ़ना है, ताकि आप दोनों, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है इन दोनों को भी समझ पाए, या ये दोनों क्या चीज़ें हैं, इन दोनों का आपस में कोई लिंक है या नहीं लिंक है, ये भी आप समझ पाएंगे। तो क्या पढ़ना है, हिब्बा क्या है, इसकी आवश्यक शर्तें और यह अखंडनीय हो सकता है या नहीं। उसके बाद मूसा के सिद्धांत को पढ़ना है, मूसा के सिद्धांत का हिब्बा किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, और इसके सिद्धांत के, मूसा के सिद्धांत के अपवाद क्या है, ये भी आपको बताना है। ये फर्स्ट नंबर का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगा था, मूसा का सिद्धांत। ये मेरे को सबसे पुराना पेपर मिला था एक राजस्थान यूनिवर्सिटी के आसपास का कहीं का, जिसमें 2008 से लगा करके 2017 तक ये क्वेश्चन हमेशा रिपीट हुआ था। इसीलिए मुझे ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा था, क्योंकि दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में भी 2010, 12, 13, 14, 16, 9 और उसके बाद जोधपुर यूनिवर्सिटी में भी 2013, 2014, 2015, 2016, 17, 18 इन सारे ईयर में रिपीट हुआ। यानी कि ये सबसे ज़्यादा रिपीट होने वाला question in totally top 10 most important question में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे ये लगता है कि मूसा के सिद्धांत किसे कहते हैं, मूसा का सिद्धांत का हिबा किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, और मूसा के सिद्धांत के अपवादों को समझाइए।
अब जब आप हिब्बा पढ़ेंगे तो उसमें दो चीज़ें आप और पढ़ लीजिएगा, मैं आपके लिए थोड़े बुलेट पॉइंट्स भी लेकर आया हूँ। हिब्बा बिल एवज और हिब्बा ब शर्त उल एवज, इन दोनों को भी आपको पढ़ना है। हिब्बा बिल एवज एवं हिब्बा ब शर्त उल एवज, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है इसको भी ध्यान में रख करके पढ़ना है। इन दोनों के बीच में डिफरेंस भी आ जाता है और कई बार ये दोनों वर्ड आ जाते हैं तो स्टूडेंट जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने कौन सा पढ़ा था और एग्जाम में कौन सा आया। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगले क्वेश्चन है वसीयत के ऊपर, क्योंकि हम विवाह पढ़ चुके हैं, तलाक पढ़ चुके हैं और तलाक के बाद हम पढ़ चुके हैं कि उत्तराधिकार के बारे में पढ़ चुके हैं। तो अगले क्वेश्चन के ऊपर आ जाता है। अगला क्वेश्चन है, उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देना चाहूँ कि वक्फ वक्फ किसे कहते हैं। वक्फ बोर्ड का आपने नाम सुना होगा, अभी रिसेंटली तो काफ़ी हॉट टॉपिक भी रहा था जब राम मंदिर का निर्माण हो रहा था तो उस समय। तो वक्फ किसे कहते हैं, वक्फ बोर्ड क्या होती है, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। ये मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा इसीलिए मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ कि वक्फ किसे कहते हैं, किस प्रकार निर्मित होता है, क्या muslim बच्चे या muslim अपने बच्चे के हित में वक्फ कर सकता है, निर्णित वादों के माध्यम से समझाइए। यानी कि इसमें आपको केसेस के माध्यम से भी समझाना है। वक्फ किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार का होता है, किस प्रकार से निर्मित किया जा सकता है, क्या कोई muslim व्यक्ति अपने बच्चों के हित में वक्फ का वक्फ कर सकता है या नहीं कर सकता, निर्णित वादों के आधार पर, यानी कि जो केसेज हैं उन केसेज के आधार पर आपको इसको एक्सप्लेन करना है, अच्छे से समझाना है। ये क्वेश्चन 2012, 2015, 2018, 2021 और 2022 में रिपीट हो चुका है। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन जो है वो मुझे लगता है हक शुफा से आप क्या समझते हैं, हक शुफा किसे कहते हैं या हक शुफा से आप क्या समझते हैं, इसको एक्सप्लेन करना है। अब आ जाते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन के ऊपर। आज का लास्ट क्वेश्चन है, muslim विधि के अंतर्गत उत्तराधिकार या विरासत के सामान्य नियमों को समझाइए। muslim विधि में विरासत को कैसे डिफाइन किया जाता है या विरासत की क्या परिभाषा है, किसे अपनी किसे muslim व्यक्ति के मर जाने पर अपनी सारी संपत्ति किसे दी जा सकती है, उसकी विरासत किस प्रकार से होती है, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, पूरी तरह से बताना है। इसे फ्लो चार्ट के माध्यम से भी आप समझा सकते हैं अच्छे से। तो ये था आज का वीडियो। आपको आज का वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट किस टॉपिक के ऊपर आप अपना वीडियो चाहते हैं वो भी मुझे बताइए। अब जल्द ही मैं अपने पुराने तरीकों पर वापस लौटूंगा। हम अब importent questions की सीरीज लगभग हो चुकी है, कुछ एक दो सब्जेक्ट बचे हैं, उनको कंप्लीट करके फिर हम वापस से एक्सप्लेनेशन वाले पार्ट में आ जाएंगे कि एक एक टॉपिक लेते जाएंगे और आगे उन्हें एक्सप्लेन करेंगे और उन्हें ही समझेंगे अच्छे से। Thank you.